क्योंकि गाँव से निकलने वाले बच्चे की यही तकलीफ़ होती है कि उसको इंग्लिश नहीं आती। उसको आईना दिखा देते हैं, बेटा चलो निकलो यहाँ से। ये बात टैलेंट की नहीं, टैलेंट कोई चीज़ नहीं होती। अगर कोई चीज़ होती है तो सिर्फ़ एक चीज़ होती है, वो होती है जोश। अगर जोश है आपको काम करने का, टैलेंट चल के आएगा आपके पीछे। प्रणाम। सबसे पहले मैं ये पूछना चाहूँगा आप सभी बच्चों से कि हम सब लोग यहाँ पर आए हैं, हार्डवर्क कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं? जल्दी से बताइए, क्यों करते हैं हम लोग हार्डवर्क? क्या पाने के लिए? सक्सेस का मतलब क्या होता है? मेजर परेशानी, मेजर परेशानी होता है क्या है, हम इंडियंस बड़े शाही, हम कभी नहीं कहेंगे हमें पैसे कमाने हैं, हम कभी नहीं कहेंगे हमें नाम कमाना है। आपकी बात बिल्कुल सही है, हम यहाँ पर आए हैं नाम कमाने के लिए, अच्छी बढ़िया ज़िंदगी जीने के लिए, शोहरत के लिए, और इसमें कोई गलत नहीं है, कोई गलत नहीं है। अगर ये पैसा आप नहीं कमाओगे तो फिर गलत लोग कमाएँगे, इसीलिए आप लोग कमाओ तो ज़्यादा बेहतर है। अब मैं एक कहानी सुनाता हूँ इस बच्चे की, बड़ी अच्छी कहानी है। इस बच्चे ने पहली मशीन जो देखी अपनी लाइफ में, वो एक लूना थी। जब इसके टीचर गाँव में गए पढ़ाने तो लूना देखी, बड़ा खुश हो गया लूना देखे, उसको पास जाके देखने लगा कि लूना कैसी होती है। तभी टीचर पीछे से आए, उन्हें लगा कि शायद मेरी लूना खराब कर रहा है ये लड़का। उन्होंने उस जमाने में नीम की शंटी चला करती थी, धनाधन बच्चे की पिटाई होना शुरू हो गई। तो ये बच्चा भागा नहीं, बल्कि उस वक्त टीचर से पलट के कहा कि सर मारो मत मुझे, एक दिन बड़ा होकर मैं भी लूना लूँगा। ये उसका ड्रीम था। गाँव में रहने वाले लड़के का, जिस गाँव में इलेक्ट्रिसिटी ना हो, बिजली ना हो, सड़कें ना हो, लेकिन उसने एक ड्रीम पाला कि मैं एक बड़ी लूना लूँगा। और फिर धीमे धीमे किसी ने कहा कि ये लड़का पढ़ने में थोड़ा ठीक है, इसको शहर ले जाओ। शहर में पहली बार उसने जाके जो है ए फॉर एप्पल सीखा जब वो छठी क्लास में आया। पढ़ते पढ़ते ग्यारहवीं बारहवीं हिंदी मीडियम से, विशुद्ध हिंदी भाषी से पढ़ते पढ़ते ट्वेल्थ पास कर लिया इसने, आप ही की तरह। आप तो भी बहुत बेहतर स्कूल से पढ़ रहे हो, ये तो बहुत ही जो ऐसे स्कूल्स होते हैं जहाँ पे बैठने के लिए बेंच कुर्सी भी नहीं होती, वहाँ पे बैठ के पढ़ाई करता था। आप देख सकते हैं बैकग्राउंड में जो फोटोग्राफ है उससे देख सकते हैं कि इसकी माली हालत क्या रही होगी, कैसी पढ़ाई की होगी इसने, जो किताबें विताबें रखी हुई हैं। ये उसका एक ही पिक्चर, उस जमाने में पिक्चर नहीं हुआ करते थे, तो एक ही पिक्चर मिला। उसके बाद ये गया दिल्ली कि बारहवीं के बाद जहाँ जिस टाउन में ये पढ़ता था उस टाउन में बीएससी करने का कोई कॉलेज नहीं था। तो दिल्ली में घूमने लगा कि मुझे कोई फॉर्म दे दे ताकि मैं एडमिशन ले लूँ बीएससी करने के लिए।
वहाँ पे एक कॉलेज है, वहाँ पर हंसराज कॉलेज, वहाँ पर ये अंदर गया और बोला काउंटर से कि सर मुझे फॉर्म चाहिए बीएससी करने के लिए। तो काउंटर वाले ने ऐसे देखा जैसे कोई जंगल का प्राणी आ गया हो उसके सामने। बोला, कहाँ से आए हो बेटा? उसने बोला, यूपी से आए हैं। तो वो काउंटर वाला उठ के बाहर निकल आया, मतलब कुछ पूछा ही नहीं, उठ के बाहर निकल आया, मार्क्स भी नहीं पूछे उससे कितने तेरे मार्क्स हैं, और कहा कि बेटा ऐसा करो कि सामने रोड पे 323 नंबर की गाड़ी है, वो आईएसबीटी जाती है, पाँच रुपए निकाले, ये पैसे पकड़ो और वापस चले जाओ, क्यों अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो। फॉर्म तक उसको नहीं दिया। इतना ह्यूमिलिएट हुआ उस वक्त कि आँखों में आँसू भर के वो बच्चा बैठ गया आईएसबीटी वापस। क्योंकि गाँव से निकलने वाले बच्चे की यही तकलीफ होती है कि उसको इंग्लिश नहीं आती, उसको आईना दिखा देते हैं, बेटा चलो निकलो यहाँ से। लेकिन ये डिटरमाइंड था, इसने बोला मैं हार नहीं मानूँगा। मेहनत की, कड़ी मेहनत की इसने। कहीं पे बीएससी में एडमिशन नहीं मिला, लेकिन दिल्ली घूमने से, आगरा घूमने से, आसपास घूमने से इसको यह पता चल गया कि आईआईटी की तैयारी भी होती है, इंजीनियरिंग की तैयारी भी होती है, किताबें विताबें फोटोकॉपी करा करू के किसी तरीके से इसने अपनी तैयारी वैयारी शुरू की। And then would you believe he cracked into the all the examination of those times. He got into IIT, he got into Roorkee. And उसके बाद एक इसने ठीक ठाक करियर बनाया और आज की डेट में ये क्या कर रहा है मैं आपको दिखाना चाहता हूं। ये मेरी अपनी कहानी है। अब लोग ये कहते हैं मेरे से कि आपके अंदर बहुत टैलेंट है, अब कहते हैं आपके अंदर तो बड़ा स्किल सेट है, आप तो बड़े स्मार्ट है। मैंने कहा अभी हाल में मैंने कहा मैं एक बुक लिख रहा हूं, तो किसी ने कहा आपके अंदर बड़ा टैलेंट है। मैंने सोचा कि 20 साल पहले आप लोग हमको धक्के बाहर निकाल, धक्के मार के बाहर निकाल देते थे। फिर मैंने उनको जवाब दिया कि सर ये बात टैलेंट की नहीं है, ये बात टैलेंट की नहीं, टैलेंट कोई चीज नहीं होती। अगर कोई चीज होती है तो सिर्फ एक चीज होती है, वो होती है जोश। अगर जोश है आपको काम करने का, टैलेंट चल के आएगा आपके पीछे। Talent, skill set, knowledge, spoken English, सब कुछ आएगा आपके पीछे। जुनून होना चाहिए आगे बढ़ने का, उस पर कोई कसर नहीं करनी चाहिए आपको। सिर्फ, सिर्फ एक ही चीज पालिए अपने अंदर, अगर पालनी है वो आग पालिए, आग को पालना सीखिए, अपने आप को तपाना सीखिए उसके अंदर। सफलता, सक्सेस, नौकरी कोई चीज नहीं है, सब चल चल कर पीछे आएँगे आपके पीछे। मेरी बात का यकीन करिए, मैंने करके देखा कि जब मैं रुड़की में इंजीनियरिंग कर रहा था तो वहाँ पर एक वर्ड सामने आया कि कैश सक्सेस, बड़ी सक्सेस। तो हम तो हिंदी भाषी थे तो समझ नहीं पाते थे इसका मतलब क्या है। इतना समझ गए इसका मतलब कुछ बड़ा होता है। तो कभी एग्जाम अच्छा होता था, लड़के चिल्लाते हुए आते थे आज कि कैश एग्जाम हो गया, कि कैश फोड़ दिया हमने।
कभी कभी हमारा एग्ज़ाम भी अच्छा हो जाता था, हम भी बोलते थे, फोड़ दिया हमने कि कैस कर दिया। लेकिन इसका मीनिंग समझ में नहीं आया। फिर अभी दो चार साल, पाँच साल पहले मैंने इस शब्द को बड़े ध्यान से देखा कि कैश का मतलब क्या होता है। आप ध्यान से देखो इसको और फिर याद करो, आठवीं नवीं में जो संधि विच्छेद पढ़ाए जाते थे, तब समझ में आया कि इसका मीनिंग कि कैश क्या होता है। और आप यकीन करिए, कोई भी बड़ी सफलता, कोई भी बड़ा नाम आप तब तक नहीं कमा सकते जब तक कि कैश ना होगा आपके साथ। जब तक आपका मौकरी नहीं हो रही है, जब तक आपका ह्यूमिलिएशन नहीं हो रहा है, जब तक कोई आपका मज़ाक नहीं उड़ा रहा है, आप यकीन मानिए आप कुछ खास कर भी नहीं रहे हैं। अगर आप कुछ खास करेंगे तो आपका मज़ाक उड़ेगा। और इसी में शामिल होता है फेलियर, ह्यूमिलिएशन, डिप्रेशन, ड्रग्स। एक बार फेल हो गए, डिप्रेशन में चले गए, ड्रग्स लेना शुरू कर दिया। मेरा सीधा सा प्रश्न यह है, एक ज़िंदगी है, सिर्फ़ एक ज़िंदगी है आपके पास, और उसको आप डिप्रेस होकर जीना चाहते हैं तो आप जिए, कोई आपको रोकेगा नहीं आके, लेकिन चॉइस वो हमेशा आपकी होगी कि हमें वो ज़िंदगी कैसे जीनी है, डिप्रेशन में जीनी है या खुश होकर जीनी है, ज़िंदगी का सामना करके जीनी है। मेरा जो 20-21 साल का पुलिस में अनुभव रहा और पूरा ज़िंदगी का अनुभव रहा, इधर उधर पढ़ाई लिखाई का जो अनुभव रहा, मैंने यही सीखा कि, कि क्या सक्सेस का जो मतलब होता है वो बिल्कुल सही है कि जब तक आपको फेलियर्स नहीं होंगे तब तक आप बड़े सफल नहीं होंगे। आपको सब लोग सिखाते हैं बेटा ये करो तो आपको हम सक्सेस की टिप्स मिलेंगी। बहुत सारी बुक्स होती है ना कि how to become millionaire, how to become successful etcetera. मेरा बहुत मन किया कि मैं एक किताब लिखूं, why it is necessary to become failure. Fail होना बहुत जरूरी है जिंदगी के लिए। अब आप लोग कहोगे यार ये तो जोश में बुलाया था, ये तो निराश करने आ गया बंदा हमको, फेल होने की टिप्स दिखा रहा है। आप यकीन मानिए, यकीन मानिए, पास होने से ज्यादा फेल होना बहुत जरूरी है जिंदगी में। और मैं बताता हूं, मैं बताता हूं, मैं बताता हूं। सिमिलरली एक और मिथ है हमारे बच्चों के बीच में कि जिसके ए प्लस मार्क्स आ रहे हैं, 99% मार्क्स आ रहे हैं, बस वही अच्छा करेंगे लाइफ में। ये एक मिथ है, ये एक मिथ है। अगर मैं पूछूँ कोई से दस नाम बता दीजिए तो अभी आप फटाफट बता देंगे दस नाम। देखिए बहुत ज्यादा पढ़ोगे लिखोगे तो कंपनी के वाइस प्रेसिडेंट ही बनोगे, मालिक तो वही बनता है, ये ध्यान रखिएगा।
आप यकीन मानिए, मेरे ख्याल से मैंने इनमें ज़्यादातर चीज़ें कर रखी हैं। और उसके बाद कह रहा हूँ आपसे कि ये आपको रोजी रोटी तो दिला सकते हैं, एक सक्सेसफुल लाइफ नहीं। ये रोजी रोटी का जुगाड़ तो सही है, लेकिन सक्सेसफुल लाइफ नहीं। और अब हमारा देश, अब हमारा देश और हम उस स्थिति में नहीं है कि हम रोजी रोटी के लिए लड़ाई लड़ें। अब लड़ाई लड़नी है एक्सेलेंस के लिए, दुनिया में सर्वश्रेष्ठ बनने के लिए। तो सर्वश्रेष्ठ बनना है तो ये सक्सेस फॉर्मूला नहीं हो सकते। और अगर इन फॉर्मूला से अगर आप सक्सेसफुल होना चाहते हैं तो भाई नहीं हो पाएगा। अब मैं आपको बताता हूँ क्यों। 1500 सक्सेसफुल लोगों की एक एक स्टडी हुई थी यूएस में। उन्होंने क्या किया कि दुनिया भर के 1500 मोस्ट सक्सेसफुल लोगों का रिज़ल्ट उठाया और उसमें यह था कि आ, कि उनका बैंक में कितना बैलेंस है, लाइफ का बैलेंस कितना है, हेल्दी लाइफ है या नहीं, ब्ला ब्ला ब्ला, और करियर में कितना ग्रोथ किया है। और उन 1500 लोगों को उन्होंने प्लॉट किया उनके एकेडमिक स्कोर के साथ कि इनका एकेडमिक स्कोर कितना था। 1500 सक्सेसफुल लोग जो बहुत सफलतम लोग थे 1500, उनका सक्सेस एक तरफ़ था और उनकी एकेडमिक स्कोर का क्या था। ये मैं चीज़ बताने के लिए मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो उसका रिज़ल्ट ये निकला, मात्र चार प्रतिशत लोग ऐसे थे जो 99 परसेंटाइल वाले लोग थे, यानी जो ए प्लस कैटेगरी के लोग थे। बाकी सब बी सी डी माइनस थे भाई साहब। इसीलिए अगर आपके ग्रेड बी और सी आ रहे हैं तो आपके सक्सेसफुल होने के चांसेस ज़्यादा हैं, 96 परसेंट है। अब मैं बताता हूँ फेलियर्स क्यों ज़रूरी है लाइफ में। एक थ्रू आउट टॉपर बंदा कार्तिक राजा रमन, आप इंटरनेट करके देखिएगा, इतना ब्रिलियंट बंदा, आईआईटी मद्रास में पढ़ा, वहाँ भी टॉपर, उसके बाद उसने एमबीए किया, वहाँ भी बहुत अच्छा काम किया। वॉल स्ट्रीट जहाँ पे फाइनेंस के गीक लोग बैठते हैं, फाइनेंस के विद्वान लोग बैठते हैं, वहाँ पे इसने काम किया, बहुत पैसा कमाया। हम सब लोग जानते हैं 2007 में एक रिसेशन आया था, उस रिसेशन में इसका काफ़ी पैसा डूबा और उसके बाद जो रिज़ल्ट था वो ये था कि इस बंदे ने, इसके परिवार में पाँच लोग थे और एक एक करके अपनी माँ, अपने दोनों बच्चे, अपनी वाइफ और खुद को, सबको गोली मार दी। शॉट ऑल ऑफ़ देम, सबको मार दिया। और लेटर लिखा, I am broke.
मेरे पास पैसा नहीं है, मैं बर्बाद हो चुका हूँ। जब पुलिस ने इसको इन्वेस्टिगेट किया तो पाया कि उसके अकाउंट में वन मिलियन डॉलर्स तब भी पड़े थे। जब वो लिख रहा है मेरे पास कुछ भी नहीं है, तब भी वन मिलियन डॉलर्स पड़े थे एंड उसने एक बहुत ही दर्दनाक स्टेप उठाया। आप सोचिए कि वन मिलियन डॉलर that उसका मतलब हुआ छह सात करोड़, अगर हमारे अकाउंट में पड़े हो तो हम नौकरी करेंगे? कारण क्या था ये इसको, इसका करने का? क्योंकि ये उसकी ज़िंदगी का पहला फेलियर था जिसको वो बर्दाश्त नहीं कर पाया। इसीलिए मैं कहता हूँ ज़िंदगी आपको फेल ज़रूर करेगी लाइफ में। होता क्या है, ये ज़िंदगी ऐसी चीज़ होती है आपको फेल करके मानेगी। तो बेहतर है कि आप यंग हो, अभी गलतियाँ करो, सीखो, फेल हो फिर से सीखो, फेल हो फिर से सीखो। फेल होना, फेल होना is an option, fail होना ऑप्शन है, गिविंग अप करना ऑप्शन नहीं। हम छोड़ नहीं सकते उस चीज़ को, हम पीछे लगे रहेंगे जब तक कि वो हमारी चीज़ पूरी ना हो जाए। फेल होना कोई बुरी बात नहीं है। बचपन से सिखाते आए हैं हम लोगों को सक्सेस और फेलियर उल्टे उल्टे होते हैं। एक तरफ़ सक्सेस चलती है, तुम फेलियर हो, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप मेरी बात को यकीन करें, दोनों चीज़ें साथ साथ चलती हैं। कोई भी बड़ी सफलता तब तक नहीं मिलती जब तक उसमें असफलताओं की सीरीज़ नहीं होती, बार बार फेल होकर पास हुआ जाता है। इसीलिए फेल होने से मेरे मित्रों कभी मत डरना, कभी मत डरना, कभी मत डरना। प्रॉब्लम क्या है कि जब हम अपनी जब बड़े महान लोग अपनी ऑटोबायोग्राफी लिखते हैं, अपनी आत्मकथा लिखते हैं, तो अपने फेलियर्स को छुपा जाते हैं, उसमें सिर्फ़ सफलता बताते हैं। हकीकत यह है किसी की ज़िंदगी ऐसी नहीं है जिसमें सिर्फ़ सफलता मिली हो। सफलता और असफलता सैंडविच हैं, साथ साथ चलती हैं। अगर आप असफल नहीं हो रहे तो सफल भी नहीं होंगे। इसीलिए असफल होने से मत डरिए। फेलियर एक्सेप्टेबल है, कोई दिक्कत नहीं है फेल होने में। गिविंग अप not acceptable, छोड़ना नहीं है, हर हालत में ये काम करना है। 2009 में खेलते समय मुझे चोट लगी और डॉक्टर ने कहा कि अब आप।